Welcome to all my dear students, स्वागत है आपका अपने चैनल पढ़ाई लिखाई पे विद मी वीरेंद्र। तो आइए स्टूडेंट्स, आज हम लोग देखने वाले हैं क्लास नाइन्थ का साइंस सब्जेक्ट का chapter number one, Matter in Our Surroundings. Exemplar, NCERT ने कुछ एग्जाम्पलर्स प्रॉब्लम्स भी दी हुई हैं, एग्जाम्पल के तौर पे कुछ प्रॉब्लम दी हुई हैं, उनको भी हम सॉल्व करेंगे, मतलब कि कुछ नए कॉन्सेप्ट्स हमको यहाँ से सीखने को मिल सकते हैं। चलिए तो बिना कोई वक्त गवाए हुए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। इससे पहले वीडियो स्टार्ट करें, हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, और हाँ बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलिएगा ताकि टाइमली नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। चलिए तो देखते हैं multiple choice questions. First question, which one of the following sets of phenomena, ठीक है, फिनोमिना की स्पेलिंग सही कर लेंगे, ठीक है, would increase on raising the temperature. ठीक है, आपको ये बताना है इनमें से कौन-कौन से ऐसे कॉन्सेप्ट हैं, ऐसे फिनोमिना हैं जो कि टेम्परेचर बढ़ाने पे बढ़ जाते हैं। ठीक है, यानी टेम्परेचर अगर इंक्रीज करेंगे तो ये भी फिनोमिना इंक्रीज हो जाएंगे। Number one, A option, diffusion, तो मिक्सिंग क्या बढ़ जाती है? बिल्कुल डिफ्यूजन बढ़ जाता है। इवेपोरेशन, टेम्परेचर बढ़ेगा तो इवेपोरेशन भी बढ़ जाएगा। कंप्रेशन ऑफ गैसेस, जी नहीं, ठीक है, तो भाई आप क्या करोगे, किसी चीज को क्या करोगे, कंप्रेशन ऑफ गैस, टेम्परेचर बढ़ाओगे तो कंप्रेशन बढ़ जाएगा क्या? नहीं, उनका एक्सपेंशन होने लगेगा। टेम्परेचर बढ़ाने पे चीजें फैलती हैं, एक्सपेंड होती हैं, है ना। चलिए, तो ये वाला इसमें से गलत हो गया, तो भाई ये ऑप्शन तो नहीं हो सकता है, यानी डिफ्यूजन इवेपोरेशन दो पॉइंट जहां जहां आ रहे हैं वो तो सही है। चलिए, इवेपोरेशन आ रहा है ये सही है, कंप्रेशन ऑफ गैसेज ये नहीं होगा तो ये गलत हो गया, आगे देखेंगे भी नहीं हम, ठीक है। इवेपोरेशन सही है, डिफ्यूजन सही है, एक्सपेंशन ऑफ गैसेज ये भी सही है, तो सी ऑप्शन करेक्ट लग रहा है। फिर भी डी ऑप्शन भी चेक करते हैं। इवेपोरेशन ठीक है, सोल्यूबिलिटी बढ़ती है क्या टेम्परेचर बढ़ाने से? बिल्कुल सोल्यूबिलिटी बढ़ती है। डिफ्यूजन बढ़ता है, बिल्कुल सही बात है। कंप्रेशन ये नहीं बढ़ता, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा बेटा, C option is the right answer. Next, Seema visited a natural gas compressing unit. Seema एक फैक्ट्री में, एक प्लांट में, एक यूनिट में गई है जहां पे नेचुरल गैस को कंप्रेस किया जाता है, यानी गैस को कंप्रेस करने का काम वहां पे होता है। एंड <clears throat> फाउंड दैट, और उसने क्या पाया वहां पे, that the gas can be liquefied, gas को लिक्विफाइड किया जा सकता है, ठीक है, <clears throat> अंडर स्पेसिफिक कंडीशन। तो भाई कंप्रेसिंग यूनिट में गई थी और उसने देखा कि हम गैस को क्या कर सकते हैं, लिक्विफाइड कर सकते हैं, उसको लिक्विड में कन्वर्ट कर सकते हैं अंडर सर्टेन कंडीशन, कुछ कंडीशन अप्लाई करके। किस किस की वो कंडीशन थी, टेम्परेचर की और प्रेशर की, यानी टेम्परेचर को बढ़ा के घटा के या प्रेशर को इंक्रीज करके, है ना, डिक्रीज करके, ठीक है। तो कुछ कंडीशन अप्लाई करके प्रेशर टेम्परेचर की हम गैस को लिक्विड में कन्वर्ट कर सकते हैं, ऐसा सीमा ने वहां पे प्लांट में देखा, ठीक है। वाइल शेयरिंग हर एक्सपीरियंस, जब वो अपने एक्सपीरियंस मतलब वहां से प्लांट को देख के आई, अपने फ्रेंड्स वगैरह को उसने बताया, ठीक है, with friend she got confuse. तो कभी कभी वो क्या हो गई, बीच में कंफ्यूज हो गया, अरे इंक्रीज था कि डिक्रीज है ना, वो सोच नहीं पा, समझ नहीं पा रही, हंड्रेड तो कंफ्यूज हो गई बीच में, ठीक है। Help her to identify the correct set of condition, तो उसकी हेल्प करें कि भाई करेक्ट कंडीशन क्या हो सकती है। तो देखो भाई, आप एक चीज समझो, आप गैस को कन्वर्ट कर रहे हैं किसमें, लिक्विड में। गैस को किसमें कन्वर्ट कर रहे हैं, लिक्विड। <clears throat> तो आप जानते हैं गैस के मॉलिक्यूल दूर दूर होते हैं, लिक्विड के पास पास होते हैं। तो मॉलिक्यूल पास पास कब आएंगे, जब आप प्रेशर बढ़ाएंगे, दबाव बढ़ाएंगे तो मॉलिक्यूल पास पास आएंगे, ठीक है। तो हाई प्रेशर वाला कहीं पे है क्या बेटा, देखते हैं। चलिए, ये रहा हाई प्रेशर, ये रहा हाई प्रेशर, यानी कि सी और डी में से कोई सही है। अब <clears throat> आप समझ रहे हैं कि गैस को लिक्विड में करते हैं तो क्या होता है, तो यानी इनका कंडेंसेशन होता है, यानी कि टेम्परेचर को आपको कम करना पड़ता है। तो टेम्परेचर को लो टेम्परेचर वाला कहीं पे है, ये है, that's why C option is correct. Next, the property to flow is unique to liquids, यानी जो लिक्विड्स होते हैं, सॉरी टू फ्लूइड्स, ठीक है। आप समझिए बेटा, जो फ्लूइड्स होते हैं उनमें फ्लो करने की, बहने की प्रॉपर्टी जो होती है वो यूनिक होती है अपने आप में, वो किसी और के पास नहीं पाई जाती। तो आप एक बात समझिए, कौन कौन बह सकता है बेटा, लिक्विड फ्लो कर सकते हैं, गैसेस फ्लो कर सकती हैं। तो उसी के रेस्पेक्ट में क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, which one of the following statement is correct. <clears throat> अब आपको बताना है इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है, ठीक है। Option A, only gases can behave like a fluid, ठीक है, लाइक फ्लूइड। तो क्या गैसेस केवल फ्लो कर सकती हैं, क्या फ्लूइड की तरह बिहेव कर सकती है? जी नहीं, गैसेस नहीं, लिक्विड भी कर सकते हैं। Second, gases and solids, solid नहीं कर सकते भाई, behaves like fluid. Gases and liquids behave like fluid, ये बिल्कुल सही ऑप्शन दिख रहा है। ओनली लिक्विड्स आर फ्लूइड, गलत, ठीक है, that's why option C is correct. Next, <clears throat> the property, हाँ, टू फ्लो, ठीक है, तो सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो गया। फोर्थ क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। During summer water kept in an earthen pot becomes cool because the phenomena of, ठीक है। तो यहाँ पे एक चीज देखिए, कह रहा है कि गर्मियों के दिनों में, गर्मियों का सेशन है, उस समय पे आपने अर्थन पॉट मतलब मिट्टी का बर्तन, मतलब जो घड़ा होता है, जो मटका होता है, उसमें पानी रखा है और वो पानी क्या है, कूल है, ठंडा है। किससे कूल, क्या वो बर्फ जम चुकी है? जी नहीं। तो एटमॉस्फेयर का जो टेम्परेचर रहता है उससे थोड़ा ठंडा, थोड़ा स्लाइटली ठंडा है, तो उसको कूल मानते हैं ना। तो चलिए, तो अब कह रहा है कि ऐसा ये पानी घड़े में रखा हुआ पानी जो है, अर्थन पॉट में रखा हुआ जो पानी है, वो ठंडा क्यों हो गया, किसकी वजह से हुआ? तो कह रहा है डिफ्यूजन की वजह से हुआ है, ट्रांसपिरेशन की वजह से हुआ, ऑस्मोसिस की वजह से हुआ, इवेपोरेशन की वजह से हुआ, ठीक है। तो बेटा एक बेसिक सी मैं बात बता देता हूँ आपको घड़े के बारे में, मटके के बारे में। तो सपोज करो ये मटका है, इसके अंदर पानी भरा होता है, इसके अंदर क्या है भाई, पानी है, पानी के मॉलिक्यूल्स हैं। तो आपने देखा पानी के इनमें छेद होते हैं, पोर्स होते हैं हल्के हल्के, तो इन पोर से होते हुए ये पानी की बूंदें जो हैं एक घड़े के ऊपरी सरफेस पे, आउटर सरफेस पे आ जाती हैं, ठीक है। अब जब आपने देखा घड़ा बाहर से गीला हो जाता है, अंदर पानी भरा हो फिर भी गीला हो जाता है, तो ये बूंदें जो होती हैं जो आउटर सरफेस पे आ चुकी हैं, ये घड़े के अंदर का जो वाटर है उससे हीट लेती हैं और हीट लेके वेपराइज हो जाती हैं। वेपराइज हो जाती हैं मतलब कि अंदर वाले जो वाटर है उसकी हीट अब्जॉर्ब कर लेती हैं और हीट पाके वेपराइज हो जाती हैं। तो ये इवेपोरेशन हो रहा है। और ये हीट कहाँ से ले रही है, अंदर वाले वाटर से जो घड़े के अंदर, तो उसका टेम्परेचर, उसकी हीट कम होगी तो क्या होगा, वो ठंडा हो जाता है। तो that it is due to the evaporation.
ठीक है, चलिए next, a few substances are arranged in the increasing order of forces of attraction. ठीक है, तो क्वेश्चन में कहा गया कुछ सब्सटेंस हैं जिनको आपको अरेंज करना है increasing order of forces of attraction, यानी उनके मॉलिक्यूल्स के बीच, पार्टिकल्स के बीच फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बढ़ता रहे, यानी जिसके बीच फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम है उसको पहले लिखें, जिसमें ज्यादा है उसको बाद में लिखें, जिसमें सबसे ज्यादा उसको लास्ट में लिखें। ठीक है, okay, which one of the following represent the correct arrangement. तो करेक्ट अरेंजमेंट कौन सा? तो आप बेटे एक बेसिक सी बात समझिए, जो गैसेस होती हैं उसके मॉलिक्यूल दूर दूर होते हैं, उनके पार्टिकल्स के बीच में, मॉलिक्यूल्स के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम होता है, लिक्विड में थोड़ा ज्यादा होता है क्योंकि मॉलिक्यूल पास पास आ जाते हैं, सॉलिड में बहुत क्लोज क्लोज होते हैं तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन भी बढ़ जाता है। तो यानी पहले गैस आनी चाहिए, फिर लिक्विड आना चाहिए और फिर सॉलिड आना चाहिए। तो ऐसा कुछ है क्या बेटा? देखो water that is liquid, air जो कि गैस हो गई, फिर विंड आ रही, जी नहीं, एयर, शुगर, ऑयल। ठीक है, शुगर यहाँ पे सॉलिड हो गई तो ये बीच में नहीं आएगा, ऑक्सीजन गैस है, वाटर लिक्विड है और शुगर सॉलिड, तो ये आंसर सही लग रहा है, तो that's why answer C is correct. Next, on converting 25 degree Celsius, 38 degree Celsius and 66 degree Celsius to Kelvin scale, the correct sequence of temperature will be. यानी आपसे सिंपल कहा गया है कि 25 डिग्री सेल्सियस को केल्विन में कन्वर्ट करो, 38 को केल्विन में कन्वर्ट करो, 66 डिग्री सेल्सियस को केल्विन में कन्वर्ट करो और बताओ करेक्ट क्या है पैटर्न। तो देखो भाई, हम जानते हैं कि केल्विन में कन्वर्ट करने के लिए 273 ऐड कर देना पड़ता है डिग्री सेल्सियस वाली वैल्यू में। अब आप खुद सोचें, 25 को ऐड करेंगे 273 में तो कितना आएगा, 298 आएगा। कहाँ आ रहा है 298? 1 2 3, तीन जगह आ रहा है, तो तीन में से कोई ऑप्शन सही है, वेरी गुड। चलिए दूसरा देख लेते हैं, जब आप 38 डिग्री सेल्सियस ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा बेटा, ठीक है 273 है, इसमें 38 ऐड कर लीजिए, ठीक है, तो कितना आ जाएगा, ठीक है, तो आप पाएंगे ये आ जाएगा 300 कितना 11, कितना आ जाएगा 311 आ रहा है क्या बेटा, देखिए, ठीक है, तो ये आ जाएगा आपका 311। चलिए, यानी कि 311 कहाँ पे एक ही जगह है और 66 ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा 339, कितना आ जाएगा 339 आ जाएगा। चलिए, तो इस तरह से option A is correct. Next, choose the correct statement of the following. ठीक है, इसमें से जो स्टेटमेंट सही हो वो आपको सेलेक्ट करना है। Number 1, conversion of solid into vapour. <clears throat> Solid का लिक्विड में, सॉरी वेपर में गैस में कन्वर्ट हो जाना without passing through the liquid state is called sublimation. यानी सॉलिड सीधे गैस में वेपर में कन्वर्ट हो जाए, लिक्विड स्टेट आए ही ना, ठीक है, तो उसको हम सब्लिमेशन कहते हैं। तो क्या ये बात सही है? हाँ, ये बात सही है, तो this statement is correct.
Conversion of vapour into solid, vapour का सॉलिड में बदल जाना without passing through liquid state is called vaporisation. क्या उसको, यानी कि वेपर का सॉलिड में कन्वर्ट हो जाना, क्या वेपराइजेशन है? नहीं भाई, इसमें तो उल्टा हो रहा है, तो वेपराइजेशन हो नहीं सकता, तो ये गलत हो गया। Conversion of vapour into solid, ठीक है, वेपर का सीधे सॉलिड में बदल जाना और बीच में लिक्विड स्टेट आए ही ना, without passing through the liquid state is called freezing. क्या उसको फ्रीजिंग कहते हैं? जी नहीं, लिक्विड से सॉलिड में कन्वर्जन फ्रीजिंग कहलाता है, तो ये तो हो नहीं सकता, ठीक है। तो next, conversion of solid into liquid, solid से लिक्विड बदल जाना उसको सब्लिमेशन कहते हैं, जी नहीं, तो that's why A answer is correct. Next, the boiling points of diethyl ether, acetone and n-butyl alcohol are 35 degree Celsius, 56 degree Celsius and 118 degree Celsius. ठीक है, वो कह रहा है तीन यहाँ पे आपको क्या दिए हुए हैं, तीन कंपाउंड दे दिए आपको, ठीक है, और उनका कह रहा है कि जो बॉइलिंग पॉइंट्स है वो 35 डिग्री सेल्सियस, 55, 56 एंड 118 है। तो अब करना क्या, देखिए आगे पढ़ते हैं। Which one of the following correctly represent their boiling points in Kelvin? तो इन बॉइलिंग पॉइंट्स को केल्विन में कन्वर्ट करो। तो देखो बेटा, आप ये मत सोचा करें कि क्वेश्चन की लैंग्वेज इतनी टफ है, पता नहीं ये एन ब्यूटिल एल्कोहल हमने सब पता नहीं कभी सुना ही नहीं है, हम कैसे कर पाएंगे। तो बेटा उसको करो, क्वेश्चन को एक बार रीड करें, दो चार बार रीड करेंगे तो बेटा क्वेश्चन आंसर खुद ही बोल देगा कि भाई मेरा आंसर ये है, ठीक है। तो आप क्वेश्चन की लेंथ को देख के, नए नए वर्ड्स देख के घबराया ना करें, ठीक है, और उसको फेस करें, ठीक है। तो क्वेश्चन बड़ा सिंपल हो जाता है। तो सिंपल क्वेश्चन क्या निकला, क्वेश्चन ये निकला कि 35, 56 और 118 को आप केल्विन में कन्वर्ट कर दें, तो यानी इसमें 273 ऐड करते चले जाए। तो आप जब 273 ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा, 308, जो कि पहले वाले में दो में आ रहा है। 56 ऐड करेंगे तो कितना आएगा, ठीक है, तो आप पाएंगे 329 आएगा। क्या, यहां भी, यहां भी है, यहां भी है, तो मतलब ये दो ऑप्शन हैं जो कॉमन आ रहे हैं अभी। और तीसरा 118 जब आप ऐड करने वाले हैं 273 में, ठीक है, कितना करेंगे, 118 ऐड करने वाले हैं, ठीक है, तो आप देखेंगे क्या आने वाला है। तो भाई देखो, है ना, ये हो गया आपका 273 और इसमें आप करेंगे 118, तो लास्ट डिजिट क्या आने वाली है भाई, देखिए ये आ जाएगा 11718 और ये आ जाएगा 9 और 2 और 1 3, 391। तो that's why C option is correct, है ना, सी ऑप्शन करेक्ट हो गया। Next, which condition out of the following will increase the evaporation of water? कौन सी कंडीशन है जो इवेपोरेशन का रेट बढ़ा देगी? तो देखिए बेटा, है ना, यहाँ तो आंसर सीधे ही दे दिया गया है, ठीक है। इंक्रीजिंग द टेम्परेचर, यानी पानी का टेम्परेचर आप बढ़ाएंगे, वाटर का टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो इवेपोरेशन बढ़ जाता है, ठीक है, तो बिल्कुल यहाँ पे सही है, डी डिक्रीजिंग द टेम्परेचर बिल्कुल नहीं होगा। Lacks expose surface area, surface area ज्यादा करेंगे तो होता है ना, एरिया बढ़ाओगे तो चीजें जल्दी ठंडी हो जाती है, इवेपोरेट जल्दी हो जाती है। Adding common salt to water, जी नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं, तो ए आंसर इज करेक्ट है ना। तो यहाँ पे आंसर पहले दे दिया था, क्वेश्चन यहाँ पे अरेंजमेंट में ऐसे हो गया। चलिए next 10, in which of the following conditions the distance between the molecules of hydrogen gas would increase. तो आपसे कहा गया है कि भाई वो कौन सी कंडीशन है, हाइड्रोजन गैस है उसके मॉलिक्यूल के बीच जो गैप है वो इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। तो कोई सब्सटेंस है, हाइड्रोजन गैस आपको यहाँ पे दी गई है, उसके गैस के मॉलिक्यूल्स के बीच में आपको क्या करना है, स्पेस गैप बढ़ाना है, ठीक है। तो कौन-कौन से ऐसे कंडीशंस हैं जानते हैं, तो आप देखिए increasing pressure on hydrogen contain in a close container. एक क्लोज बर्तन है, कंटेनर है, उसके ऊपर आप प्रेशर बढ़ा रहे हैं, तो आप जानिए प्रेशर बढ़ाएंगे तो मॉलिक्यूल पास पास आएंगे, क्लोज क्लोज, तो स्पेस तो नहीं बढ़ेगा, उससे गैप तो नहीं बढ़ेगा, है ना, तो ये नहीं हो सकता, ठीक। तो यानी ऐसा कोई भी ऑप्शन नहीं हो सकता जिसमें वन आ रहा हो, तो यानी यहाँ पे वन आ रहा है, यहाँ पे वन आ रहा है, तो ये नहीं हो सकता है, ये नहीं हो सकता है, तो पहला और दूसरा तो कट गए, बचा सी और डी। चलिए दूसरा देखते हैं, some hydrogen gas leaking out of the container. अगर उस कंटेनर में से, उस बर्तन में से थोड़ी सी गैस बाहर निकल जाए तो गैस के अंदर, कंटेनर के अंदर जो गैस है उसके मॉलिक्यूल्स कम रह जाएंगे, कम रह जाएंगे तो उनके बीच में गैप बढ़ जाएगा, ठीक है। तो ये बिल्कुल सही बात है, यानी दूसरा हो सकता है, ठीक है। तो यानी दूसरा कहाँ पे, तो देखो भाई सी और डी में दोनों में टू टू है, तो ये तो टू वाला तो करेक्ट है। अब देखते हैं थर्ड और फोर्थ, अब यहाँ पे हमें पता चलने वाला कि इनमें से कौन सा सही है। चलिए, increasing the volume of the container of hydrogen gas, कह रहा है कि जिस बर्तन में हाइड्रोजन गैस रखी है उस बर्तन का वॉल्यूम ही बढ़ा दो, उस बर्तन को ही बड़ा कर दो, वेरी गुड, तो भी मॉलिक्यूल दूर दूर हो जाएंगे। तो फोर्थ वाला भी सही है, ठीक है, फोर्थ वाला भी क्या है, सही दिख रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो अब आप देखिए, है ना, तो सॉरी थर्ड वाला क्या दिख रहा है, सही दिख रहा है, ठीक है। तो थर्ड वाला ऑप्शन सही है, तो कहाँ गया, फोर्थ वाला नहीं है, थर्ड वाला सही है, तो ये सी ऑप्शन करेक्ट दिख रहा है। फिर भी डी को चेक कर लेते हैं। Adding more hydrogen gas to the container without increasing volume of the container, यानी उसी बर्तन में जिसमें हाइड्रोजन गैस बढ़ी है उस बर्तन का साइज ना बढ़ाएं, वॉल्यूम ना बढ़ाएं, और गैस उसमें लाके ठूंस दें, भर दें वहीं पे, तो भाई मॉलिक्यूल के बीच का स्पेस तो कम हो जाएगा, बढ़ेगा थोड़ी। तो that's why option C is correct. Next, अब चलते हैं शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन की तरफ। नंबर वन, इलेवन क्वेश्चन है, a sample of water under study was found to boil at 102 degree Celsius at normal temperature and pressure. कह रहा है कि एक वाटर का सैंपल हमने लिया है, ठीक है, और हमने उसकी स्टडी की और पाया कि वो 102 डिग्री सेल्सियस पे बॉयल होता है, उबलता है, ठीक है, at normal temperature and pressure, बाकी सारी कंडीशन नॉर्मल रखी गई है। इज द वाटर प्योर, तो कह रहा है क्या पानी प्योर है, वाटर प्योर है?
Will this water freeze at zero degree Celsius comment. तो कह रहा है कि क्या ये फ्रीज हो जाएगा जीरो डिग्री सेल्सियस पे, आप अपनी राय रखें, कमेंट दें। चलिए तो आंसर को समझते हैं। The boiling point of pure water at normal temperature and pressure should be 100 degree Celsius. भाई वाटर का जो बॉइलिंग पॉइंट होता है, नॉर्मल प्योर वाटर का जो होता है वो 100 डिग्री सेल्सियस होता है, है ना, नॉर्मल प्रेशर और टेम्परेचर पे। सो, अब इसका तो ठहरा 102, 102। So this sample of water is not pure, इसलिए वाटर सैंपल का क्या है, प्योर नहीं है, ठीक है। तो हम कहेंगे no this water will not freeze at zero degree Celsius. जब प्योर नहीं है तो ये जीरो डिग्री सेल्सियस पे फ्रीज भी नहीं होने वाला है ना। It will freeze at temperature below zero degree Celsius पे जाके फ्रीज होगा कहीं पे। Next, <clears throat> a student heats a beaker containing ice and water. एक स्टूडेंट ने क्या किया, उसने गर्म करना शुरू किया एक बीकर को, एक बर्तन को, कंटेनिंग आइस, जिसमें कि आइस थी और वाटर, यानी पानी भी है और उसमें आइस के टुकड़े भी कुछ हैं, कुछ ऐसा कॉम्बिनेशन बना हुआ है। He measures the temperature of the content of the beaker. उसने टेम्परेचर मेजर किया उस बीकर का as a function of time, time के साथ साथ, यानी अभी कितना है, कुछ देर बाद कितना टेम्परेचर है, उस थोड़ी देर बाद कितना टेम्परेचर है, ऐसे वो मेजर करता चला गया है। Which of the following would correctly represent the result, justified your choice. तो देखो बेटा, पानी है तो आप समझिए, पानी है प्लस उसमें आइस है, तो भाई क्या होगी, आइस मेल्ट होती जाएगी, मेल्ट होती जाएगी, मेल्ट होती जाएगी, तो धीरे धीरे, यानी कि कब, जब पूरे पानी का जो सॉल्यूशन ये बना हुआ आइस और वाटर का कॉम्बिनेशन, तो बर्फ जब तक है तो भाई टेम्परेचर जीरो बना हुआ बना हुआ बना हुआ, जब सारी आइस मेल्ट हो जाएगी तो थोड़ी देर तो टेम्परेचर कांस्टेंट बना रहेगा, उसके बाद टेम्परेचर उसका क्या हो जाएगा, इंक्रीज होना शुरू हो जाएगा। टेम्परेचर क्या होगा, इंक्रीज होना शुरू होगा। तो यानी कि क्या होगा बेटा, पहले टेम्परेचर जीरो डिग्री सेल्सियस पे कांस्टेंट बना रहना चाहिए, फिर टेम्परेचर इंक्रीज होना चाहिए। तो ऐसा ग्राफ कहीं पे होगा, तो ऐसा डी पे आ रहा है देखो, है ना, पहले जीरो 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 और फिर इंक्रीज हो गया, इंक्रीज हो गया, तो ऐसा एक ही जगह आ रहा है। दैट्स वाई कौन सा हो जाएगा बेटा, है ना, आंसर डी इज करेक्ट। तो चलिए आंसर जान लेते हैं। ओके, क्या इससे पहले भी था, हाँ, तो ये डी आंसर करेक्ट, ठीक है। Figure D would correctly represent the result because when a mixture of ice and water is heated in starting temperature will not change and will be maintained at 0 degree Celsius. क्योंकि जितना आप गर्म कर रहे हैं वो तो आइस को मेल्ट कराने में चला जा रहा है, तो टेम्परेचर कुछ देर के लिए तो 0 डिग्री सेंटीग्रेड पे मेंटेन रहेगा। Till the entire ice is melted, जब तक, है ना। In this procedure the heat given is absorb as latent heat of fusion. और इस टाइम पे जो हीट जा रही है वो लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन, मतलब कि आइस को सॉलिड को लिक्विड में कन्वर्ट करने में लेटेंट हीट खर्च हो जा रही है, ठीक है। आफ्टर दैट, उसके बाद the temperature will start rising, फिर टेम्परेचर राइज होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो that's why D option is correct. Next, Thirteen, fill in the blanks. तो अब भाई आ गए हैं फिल इन द ब्लैंक्स वाले क्वेश्चन, जानते हैं क्या है। Evaporation of liquid at room temperature leads to. Evaporation है किसी लिक्विड का जो इवेपोरेशन है एट रूम टेम्परेचर, यानी सामान्य कंडीशन में, हम कमरे में बैठे हैं, रूम में बैठे हैं, उस कंडीशन में लीड्स टू ए इफेक्ट। ठीक है, तो अगर इवेपोरेशन होता है तो उससे कौन सा इफेक्ट होता है भाई? ठंडा लगता है, गर्मी लगती है, क्या होता है? तो आंसर इज कूलिंग। इवेपोरेशन जब भी होगा तो कूलिंग होगी। चलिए next, at room temperature the forces of attraction between the particles of the solid substance are. Room temperature general condition की बात कर रहा है, force of attraction between the particles of solid substance, एक सॉलिड सब्सटेंस है उसके पार्टिकल के बीच जो अट्रैक्शन फोर्स होता है वो क्या होता है? Then those which exist in the gaseous state, जो कि गैसेस यानी सॉलिड के जो फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन होता है पार्टिकल्स के बीच वो क्या होता है गैस के पार्टिकल्स के बीच से, है ना, क्या होता है? तो वो होता है क्या बेटा? दिस इज स्ट्रोंगर, ज्यादा होता है ना। चलिए next, C, the arrangement of particles is less ordered in this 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 state. किस स्टेट में पार्टिकल्स का अरेंजमेंट लेस होता है? However there is no order in the state. तो भाई देखो सॉलिड में तो बिल्कुल अरेंजमेंट फिक्स होता है ना, लिक्विड में थोड़ा कम होता है और गैसेस में कोई ऑर्डर ही नहीं होता है। ठीक है, तो इसमें क्या लिखेंगे? लिक्विड स्टेट और इसमें आ जाएगा गैसेस स्टेट। चलिए next, fill in the blanks is the change of solid state directly to vapor state. सीधे सॉलिड से कन्वर्ट हो जाना वेपर में, उसको हम क्या कहते हैं? उस प्रोसीजर का नाम लिखना है यहाँ पे, विदाउट गोइंग थ्रू द कौन से स्टेट, बीच वाली स्टेट को स्किप, यानी लिक्विड को तो स्किप कर जाता है, तो answer is sublimation and liquid. Sublimation वो स्टेट है सीधे सॉलिड से वेपर में, और लिक्विड स्टेट उसमें बीच में आती ही नहीं है। Next, the phenomena of change of liquid into the gaseous state, liquid state से गैस स्टेट में कन्वर्ट होना at any temperature below its boiling point, boiling point से कम टेम्परेचर पर लिक्विड का वेपर में गैस में कन्वर्ट हो जाना क्या कहलाता है? तो बेटा है ना, बॉइलिंग पॉइंट पे होगा तो उसको वेपराइजेशन कहते हैं, और बॉइलिंग पॉइंट से नीचे होगा तो उसको इवेपोरेशन कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा? इवेपोरेशन। चलिए next, match the physical quantities given in column A to their SI units given in the column B। ठीक है, तो बेटा ऐसी जब मैचिंग वाले क्वेश्चन आ जाएं तो आप समझ जाइएगा, ठीक है, कि आपको जो चीज पहले आती है उसको आप पहले मिला लें। ठीक है, तो भाई देखो है ना, एट्थ में नाइन्थ में हम मैथमेटिक्स पढ़ते हैं और वॉल्यूम का जो फिनोमेना होता है या कॉन्सेप्ट होता है, यानी कि उसका जो फॉर्मूला है वो length into width into height होता है, यानी metre into metre into metre. तो क्या हो जाती है वॉल्यूम की? क्यूबिक मीटर हो जाती है।
ठीक है, मास किलोग्राम में नापा जाता है, ठीक है, डेंसिटी किलोग्राम पर मीटर क्यूब में होती है, कहीं है क्या भाई, किलोग्राम पर मीटर क्यूब, ये रहा, मिल गया, ठीक है। टेम्परेचर डिग्री सेल्सियस में, केल्विन में नापा जाता है, तो कहीं केल्विन है क्या, ये केल्विन दिख गया मैं, और क्या बचा, प्रेशर पास्कल में नापा जाता है, ठीक है, तो ऐसा ही कुछ है क्या, ठीक। तो देखिए हमने राइट करके फिर ये मिला दी है, तो आप इसको स्क्रीनशॉट लेके मैच भी करा सकते हैं। चलिए next, the non SI and SI units of some physical quantities are given in column A. तो यानी कुछ क्वांटिटीज दी हैं, है ना, यूनिट्स दी हैं कि भाई कुछ एसआई यूनिट कुछ नॉन एसआई यूनिट, तो आपको उनको मैच कराना है किस पर्टिकुलर क्वांटिटी की, किस फिजिकल क्वांटिटी की है। तो एक ही फिजिकल क्वांटिटी की एक एसआई एक नॉन एसआई यूनिट दी है, उनको मैच कराना है, ठीक है। तो भाई देखो डिग्री सेल्सियस अभी बात करें, डिग्री सेल्सियस भी और केल्विन को आप कन्वर्ट कर सकते हैं। सेंटीमीटर कहीं मीटर रहा होगा, ठीक है, देखो भाई सेंटीमीटर है तो मीटर रहा होगा, ठीक है, और मिलीग्राम है तो किलोग्राम रहा होगा, जो आसान हो पहले उसको मिला लें, ठीक है। ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, ग्राम की जगह किलोग्राम आ सकता है, सेंटीमीटर की जगह मीटर आ सकता है ना, तो किलोग्राम पर मीटर क्यूब। और बाकी जो बचा बार, ये होता है बेटा प्रेशर, है ना, तो प्रेशर जो होता है पास्कल में, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर को पास्कल बोलते हैं, ठीक है। टेन टू की पावर फाइव, ठीक है, टेन टू की पावर फाइव पास्कल को आप क्या बोलते हैं, बार बोलते हैं, वन बार, है ना। तो हमारे एटमॉस्फेयर का प्रेशर बेटा नोट करके ध्यान कर लीजिएगा, हमारे एटमॉस्फेयर का जो प्रेशर होता है वो वन बार होता है, है ना। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। तो इस तरह से हमने मैच करा दिए, स्क्रीनशॉट लेके आप मैच करा लीजिएगा। Next, osmosis is a special kind of diffusion comment. कह रहा है कि जो ऑस्मोसिस प्रोसेस होता है ये एक स्पेशल टाइप का डिफ्यूजन ही है। आप कमेंट करके जरा अपनी राय दीजिए, ऐसा पूछा है उसने, है ना। तो आपसे कुछ, है ना, एक्सप्लेनेशन चाह रहा है यहाँ पे। चलिए, diffusion can take place in all three states of matter. Diffusion जो होता है वो, है ना, एक मटेरियल की किसी भी फेज में हो सकता है, मतलब solid, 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 liquid, gas, किसी फेज में हो सकता है। But diffusion can take place only in liquids, ठीक है। तो आप समझिए बेटा, है ना, यहाँ पे कह रहा है diffusion can take place only in liquid, तो यहाँ पे भाई दोनों चीज है ना लिखी गई, diffusion can take place in all three state of matter, ठीक है। बट तो देखो भाई यहाँ पे जो ऑस्मोसिस है तो डिफ्यूजन किसी भी तीन स्टेट में हो सकता है, ठीक है, but only in liquid. But diffusion नहीं, यहाँ पे आएगा क्या, ऑस्मोसिस। यहाँ पे क्या आ जाएगा बेटा, ऑस्मोसिस आ जाएगा। क्या आ जाएगा, ऑस्मोसिस। चलो, can take place on in liquids, लेकिन ऑस्मोसिस जो होता है वो केवल लिक्विड स्टेट में हो सकता है। In diffusion movement of particles occur in both the direction, ठीक है। डिफ्यूजन में जो पार्टिकल्स का मूवमेंट होता है वो दोनों डायरेक्शन में होता है, मतलब low density to low concentration to high concentration, high concentration to low concentration. But in osmosis movement occurs only in one direction, From low concentration to high concentration, कह रहा है कि ये जो होता है ऑस्मोसिस उसमें केवल एक ही डायरेक्शन में फ्लो होता है, डिफ्यूजन में एक से ज़्यादा डायरेक्शन में फ्लो होता है, ठीक है, ठीक है। और ऑस्मोसिस में किससे होता है? Through semi permeable membrane only. So osmosis a special kind of diffusion, इसलिए हम उसको डिफ्यूजन तो मान सकते हैं, ठीक है, लेकिन स्पेशल काइंड का, स्पेशल टाइप का डिफ्यूजन ये है। Next, classify the following into osmosis diffusion, ठीक है, आपको ये बताना है, इनको आपको क्या करना है, इनको क्लासीफाई करना है ना, किसमें ऑस्मोसिस है कि डिफ्यूजन है। चलिए, पहला, swelling up of a raisin on keeping in water. किसी रेजिन को आपने पानी में डाला हुआ है तो वो स्वेल, स्वेलिंग हो गया है, फूल गया है, मोटा हो गया है, ठीक है, तो आपको बताना ये क्या है। तो आंसर इज ऑस्मोसिस। ये क्या है? ऑस्मोसिस, क्योंकि सेमी परमेबल मेम्ब्रेन है, है ना। Next, spreading of virus on sneezing, छींकते हैं हम, है ना, तो वायरस स्प्रेड हो जाता है, तो ये क्या है? ये डिफ्यूजन है बेटा, क्या है ये? डिफ्यूजन है। Next, earthworm dying on coming in contact with common salt. Earthworm जो होता है वो मर जाता है on coming in contact with common salt के कॉन्टेक्ट में आने पर, तो ये ऑस्मोसिस होता है ना, उसकी स्किन से क्या होता है, ऑस्मोसिस प्रोसेस होने लगता है। चलिए next, D, shrinking of grapes kept in thick sugar, है ना, <coughs> मतलब ग्रेप्स जो अंगूर हैं उसको शुगर सिरप में रख दिया जाए तो क्या होगा, ठीक है, श्रिंकिंग, वो सिकुड़ जाता है। ऐसा क्यों होता है? तो ये होता है बेटा ऑस्मोसिस की वजह से। Next, preserving pickles in salt. Preserving pickle in salt मतलब कि जो अचार डालते हैं हम उसको अचार को है ना कि प्रिजर्व करके बचा के रखते हैं सॉल्ट नमक में, तो ये क्या होता है, ये भी होता है आपका osmosis. Next, spreading of smell of cake being baked throughout the house, यानी घर में कोई केक कोई चीज़ बन रही है तो वो क्या होती है, उसकी स्मेल स्प्रेड हो जाती है, तो ये क्या है, ये है आपका डिफ्यूजन। नेक्स्ट, एक्वेटिक एनिमल्स जो होते हैं, ठीक है, using oxygen dissolve in water during the respiration. Aquatic animal जो रेस्पिरेशन करते हैं, ठीक है, यूजिंग ऑक्सीजन है, तो यहाँ पे शायद रेस्पिरेशन में भी छूट गया शायद, आप देख लीजिएगा। Using, uh, oxygen dissolve in water during respiration, अच्छा नीचे आ गया, ठीक है। तो रेस्पिरेशन के दौरान वो क्या करते हैं, जो पानी में घुली हुई ऑक्सीजन होती है, डिसॉल्व ऑक्सीजन होती है, उसको लेते हैं, तो ये क्या है, ये डिफ्यूजन है बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18 की तरफ बढ़ते हैं। What as I water as ice has cooling effect. जो पानी है, ठीक है, वो क्या है बेटा, कूलिंग इफेक्ट देता है अगर वो आइस की फॉर्म में है। Whereas water as steam may cause severe burns, लेकिन वाटर ही अगर स्टीम की फॉर्म में है तो वो क्या करता है, जला देता है, बर्न देता है, है ना, Explain these observation, in observation के बारे में आप क्या कहेंगे, समझाइए जरा, ठीक है। Answer is water as ice has very less heat energy. Water के पास क्या होती है, एज आइस, आइस जो है, ठीक है, तो वो कूल डाउन होके बनती है, तो उसके पास हीट एनर्जी होती नहीं है, ठीक है। When it comes in contact with our body, तो जब ये हमारी बॉडी के कांटेक्ट में आता है तो इसी क्या करता है, ये हमारी बॉडी से हीट एब्जॉर्ब कर लेता है। It absorb heat from our body so it produces cooling effect, जिसकी वजह से क्या होता है, कूलिंग इफेक्ट महसूस होता है, हमारी बॉडी से वो हीट को एब्जॉर्ब कर लेता है, सोख लेता है, इसलिए हमें ठंडा लगता है, ठीक है। Water as steam has much higher heat, लेकिन वाटर जो कि हीट की फॉर्म में है, सॉरी स्टीम की फॉर्म में है, उसके पास बहुत ज़्यादा अमाउंट में हीट एनर्जी होती है। When it comes in contact with our body, और जब ये हमारी बॉडी के कॉन्टैक्ट में आता है, heat energy is transfer to our body, और वो इतनी सारी हीट एनर्जी हमारी बॉडी को जो भी पार्ट कॉन्टैक्ट में आता है उसको ट्रांसफर हो जाती है, कॉजेज सीवियर बर्न्स, जिसकी वजह से हमें सीवियर बर्न्स हो सकते हैं, जल सकते हैं हम, है ना। तो यानी कि ये सारा खेल किसका है, हीट एनर्जी कंटेंट का है। Next, Alka was making tea in kettle. Alka चाय बना रही थी केतली में। Suddenly she felt intense heat from the puff of steam gushing out of the spout of the kettle. अचानक से उसने देखा भाई केतली का जो मुंह होता है ऊपर को खुला हुआ होता है, तो वहां से बहुत सारी स्टीम निकली, बहुत पफ मतलब ए लॉट ऑफ, है ना, gushing out of the spout of the kettle, उस पोर्शन से बाहर निकल रही है केटल के, है ना, स्टीम। सी वंडर्ड, वो अचंभित हो गई, whether the temperature of the steam was higher than that of the water boiling in the kettle. उसने सोचा कि, है ना, उसको समझ में आया कि भाई जो पानी अंदर है केतली के, जो खोल रहा है, उबल रहा है, बॉयल हो रहा है, उसके टेम्परेचर से भी ज़्यादा क्या स्टीम का टेम्परेचर है। कमेंट, कह रहा है कमेंट करो। चलिए, the boiling point of water is 100 degree Celsius. Boiling water जो होता है उसका टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस होता है। Water convert into steam at same temperature. <clears throat> और ये जो वाटर है 100 डिग्री सेल्सियस पर जो उबल रहा था वो किस में कन्वर्ट हो जाता है, स्टीम में कन्वर्ट हो जाता है उसी टेम्परेचर पर, अगर उसको थोड़ी भी हीट दी जाती है। But steam contain more energy than water, लेकिन स्टीम के पास ज़्यादा एनर्जी होती है at same temperature in the form of, किस फॉर्म में होती है वो, लेटेंट हीट की, यानी टेम्परेचर चेंज नहीं होता लेकिन हीट एनर्जी बढ़ती चली जाती है, ठीक है, तो उसको कहते हैं latent heat. <clears throat> Latent heat of vaporization. So Alka wondered, इसलिए वो अचंभित हुई, due to the this additional latent heat which can cause more burns, जो कि ज्यादा बर्न्स ला सकती है। नेक्स्ट, <clears throat> a glass tumbler containing hot water is kept in the freezer. ठीक है, एक ग्लास टम्बलर है, ठीक है, <clears throat> कंटेनिंग हॉट वाटर, उसमें गर्म पानी है, इन द फ्रीजर, उसको फ्रीजर में रख दिया। लो भाई, यानी कि एक ग्लास का टम्बलर है, उसमें गर्म पानी, खोलता हुआ पानी रहा होगा, जितना भी गर्म रहा होगा, और यानी ऐसे समझो बेटा आप जैसे, है ना, आपने क्या किया कि भाई चाय का कप, चाय बनाई ताजी ताजी, वो ले जाके फ्रिज में रख दी चाय, है ना, कप ले जाके फ्रिज में रख दिया, ऐसा कह रहा है कुछ, ठीक है। Compartment of the refrigerator temperature less than zero, और वहां पे कंपार्टमेंट जो फ्रिज का टेम्परेचर है फ्रीजर का, वो जीरो डिग्री सेल्सियस से कम पे है, ठीक है। If you could measure the temperature of the content of the tumbler, तो टम्बलर में जो पानी भी वगैरह जो रखा है उसका टेम्परेचर अगर आप नापने जाने लगे, which of the following graphs would correctly represent the change in its temperature as function of time। <clears throat> तो देखो भाई, जो खोलता हुआ पानी है वो खोलता हुआ पानी पहले क्या होगा, वो खोलता हुआ पानी पहले क्या होगा, लिक्विड में बनेगा, सौ डिग्री से उसका टेम्परेचर डाउन आएगा, डाउन आएगा, डाउन आएगा, आते रहेगा, आते रहेगा, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पे जाएगा, फिर जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पे कांस्टेंट हो जाएगा, जीरो पे कांस्टेंट होगा, यानी पहले टेम्परेचर डाउन आएगा, डाउन आएगा, फिर जाके कांस्टेंट कांस्टेंट जीरो पे, ठीक है, फिर जाके वो आइस आइस बनेगा। तो ऐसा कुछ ग्राफ बनना चाहिए। तो that's why answer A is true, <clears throat> ठीक है। तो यहाँ पे उसने कमेंट नहीं पूछा था which of the following graph would correctly represent, कौन सा रिप्रेजेंट करा, तो A answer is correct. Next, हाँ, look at this figure and suggest in which of the vessel A, B, C और D the rate of evaporation will be the highest, explain. तो किसमें रेट ऑफ इवेपोरेशन ज्यादा होगा? तो एक बात आप समझिए बेटा इवेपोरेशन के बारे में, टेम्परेचर, ठीक है, अगर भाई किसी उसमें आप ये समझो एक कप में चाय है और चाय को आप ठंडा करना चाह रहे हैं तो इवेपोरेशन होगा तो कूलिंग होगी, यानी ठंडी हो जाएगी। तो कैसे होगी, एक प्लेट में कर लीजिए, कटोरी में कर लीजिए, या है ना थाली में भी कर लेते कुछ लोग, है ना, तो जल्दी ठंडी, यानी एरिया बढ़ा दिए। एक रास्ता तो यह है कि आप एरिया बढ़ा दीजिए, और दूसरा रास्ता है कि एयर ज़्यादा से ज़्यादा ठंडी ठंडी एयर उसके कांटेक्ट में है, तो जितनी ज़्यादा तेज एयर कांटेक्ट में आएगी उतना ज़्यादा, यानी कि वो उस एयर स्पेस के पास होना चाहिए, ठीक है। The rate of evaporation will be highest in vessel C. C कहाँ, ये बीच वाला है ना, क्यों है कारण भी जान लेते हैं। <clears throat> Vessel C is close to fan, क्योंकि ये पंखे के नजदीक है, and hence speed of air is maximum here, तो ठंडी ठंडी एयर चल रही है तो भाई ये कूलिंग करेगा, है ना। Second, surface area is also more, तो देखो भाई इसका एरिया कम है, इसका एरिया ज्यादा है, इसका एरिया भी ज्यादा, इसका भी तो ज्यादा है, तो सरफेस एरिया ज्यादा है, ठीक है, पंखा भी चल रहा है इसके पास में। वेसल इज ओपन, और देखो ये क्या था, ओपन था, ठीक है, क्लोज था, और ये क्या है, ओपन ओपन ओपन। तो इसके पास तीन कंडीशन है बीच वाले सी के पास, ओपन है, सरफेस एरिया भी ज्यादा है, और इसके पास में ही फैन भी है, ठीक है, तो ये तीनों इसको ज्यादा फेवरेबल कंडीशन बना दे रही है। तो दैट्स वाई आंसर सी क्या हो जाएगा, इसके कारण ये हो गया। नेक्स्ट 22 ए पार्ट है, conversion of solid to vapour is called sublimation, name the term used to denote the conversion of vapour to solid. <clears throat> वो कह रहा है कि सॉलिड का वेपर में कन्वर्ज कन्वर्जन जो होता है सीधे सॉलिड से डायरेक्ट वेपर है ना, तो उसको हम सब्लिमेशन कहते हैं। अब वो कह रहा है नेम द टर्म, उस टर्म का नाम लिखो to denote the conversion of vapour to solid. जो वेपर को गैस को सीधे सॉलिड में कन्वर्ट करने का है ना होता है नाम, तो उसका नाम लिखें। तो आंसर है उसका नाम है डिपोजिशन, यानी सब्लिमेशन का जस्ट रिवर्स हो जाता है डिपोजिशन। ठीक, B part, conversion of solid state to liquid state is called fusion. बिल्कुल सही बात है, सॉलिड से लिक्विड में कन्वर्ट होना फ्यूजन कहलाता है या मेल्टिंग कहलाती है। What is mean by latent heat of fusion. अब वो कह रहा है, वो ये नहीं पूछ रहा है कहलाती है, वो कह रहा है कि आप ये बताओ लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन क्या होती है। ठीक है, तो आंसर है latent heat of fusion is the amount of heat energy required to change 1 kilogram of solid into liquid at its melting point. यानी कि कह रहा है लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन, ठीक है, ये हीट एनर्जी का वो अमाउंट है जिसकी मदद से जो जरूरी होती है किसके लिए, 1 किलोग्राम सॉलिड को लिक्विड में कन्वर्ट करने के लिए या 1 किलोग्राम सॉलिड को मेल्ट कराने के लिए। ठीक है, कब, कहां पे, उसके मेल्टिंग पॉइंट पे जो हीट की अमाउंट होती है उसको कहते हैं लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन। <clears throat> चलिए अब जानते हैं लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन के बारे में क्या है। 23, you are provided with a mixture of naphthalene and ammonium chloride. आपको नेफ्थलीन का और अमोनियम क्लोराइड का एक मिक्सचर दिया गया है ना, दोनों को मिला के दे दिया बाय योर टीचर, आपके टीचर ने। ठीक है, हाँ ये सोच रहे होंगे है ना, ये टीचर क्वेश्चन को टफ ही बना देते हैं हमेशा, मिला के दे दिया, अलग अलग दे देते। ठीक है, चलिए next, suggest an activity to separate them with well label diagram. तो आपसे कहा गया अब एक एक्टिविटी बताइए जिससे हम इन दोनों को सेपरेट कर सकें, इनको अलग कर सकते हैं। ठीक है, एक वेल लेबल डायग्राम की मदद से डायग्राम बना के आप समझाइए, एक्सप्लेन कीजिए। चलिए, तो डायग्राम यहाँ पे बना हुआ है। चलिए <clears throat> अब देखते हैं, the mixture of naphthalene and the ammonium, ठीक है, chloride can be separated by the process of sublimation. इसको सब्लिमेशन की मदद से हम अलग अलग कर सकते हैं। ठीक है, कैसे होना है प्रोसेस, तो सबसे पहले टेक सम कैम्फर और अमोनियम क्लोराइड। तो आप जान लीजिए बेटा, कैम्फर जिसको आप कपूर कहते हैं, अमोनियम क्लोराइड होता है। ठीक है, क्या होता है बेटा वो, अमोनियम क्लोराइड होता है। तो ये है ना, इसका नाम भी याद कर लीजिए। And naphthalene in a china dish, है ना, एक चाइना डिश में आपने कैम्फर ले लिया, अमोनियम क्लोराइड ले लिया और नेफ्थलीन ले लो पहले तो। ठीक है, सबसे बड़ी बात, चलो भाई ले लिया, कोई बड़ी बात नहीं है। फिर क्या करना है, put an inverted funnel over the china dish. तो देखो भाई ये चाइना डिश है, इसमें तुमने इसको दोनों को ले लिया, ऊपर से उल्टा करके एक फनल टाइप की ये ऐसी है ना, इसके ऊपर से ढक दो। चलो हमने ढक दी, कवर कर दिया। Put a cotton plug on the stem of the funnel, इसके ऊपर कॉटन प्लग रख दो, यानी रुई भर दो, ठूंस दो इसमें, ताकि गैस भी बाहर ना निकलने पाए। अभी हम गर्म करने वाले हैं इसको, है ना। चलो start heating the china dish slowly, यहाँ से नीचे से धीरे धीरे उसको गर्म करना स्टार्ट कर दो। चलो करते हैं भाई, देखते हैं क्या होता है। Naphthalene gets deposited on the inner wall of the funnel. <clears throat> जो नेफ्थलीन होगा वो चिपक जाएगा, डिपॉजिट हो जाएगा on the inner wall of the funnel. कहाँ पे?
इनर वॉल, और इनर वॉल मतलब ये वाली जो दीवार है इन पे, अंदर वाली दीवारों पे वो चिपक जाएगा। Because of the sublimation leaving the ammonium chloride in the china dish, क्योंकि सब्लिमेशन की वजह से, ठीक है, leaving the ammonium chloride, ammonium chloride leave हो जाएगा चाइना डिश में, इस वजह से ऐसा हो जाएगा, ठीक है। तो आप जानेंगे जो नेप्थलीन था वो जो वेपराइज होगा वो यहाँ पे चिपक जाएगा, और ठीक है, तो इस तरीके से ये सॉल्यूशन बताया गया। Next 24, it is a hot summer day, एक गर्मी का दिन है, ठीक है। Priyanshi and Ali are wearing cotton and nylon cloth, Priyanshi और अली ने बियरिंग है ना, क्या पहना है, कॉटन की शर्ट पहनी और नायलॉन क्लॉथ पहने रेस्पेक्टिवली, यानी प्रियांशी ने कॉटन की शर्ट पहनी, अली ने क्या पहना है, नायलॉन के कपड़े पहने हैं। Who do you think would be more comfortable and why, तो आपको ये बताना है कि कौन ज्यादा कंफर्टेबल रहेगा। तो भाई गर्मी के दिन है तो कंफर्टेबल कैसे होंगे, जिसको गर्मी कम लगेगी, जिसमें पसीना कम आएगा, ठीक है। तो कॉटन है और नायलॉन है, तो आप जानना है कि कॉटन का कपड़ा जो होता है बेटा वो जल्दी मॉइस्चर को, पसीने को, स्वेट को एब्जॉर्ब कर लेता है। तो प्रियांश, और फिर क्या होगा, वो कपड़ा गीला होगा, उसका सरफेस एरिया बढ़ेगा, वहां से इवेपोरेशन होगा, तो कूलिंग प्रियांशी को ज्यादा यानी कंफर्टेबल प्रियांशी को ज्यादा लगने वाला है। फिर भी देखते हैं answer, Priyanshi will be more comfortable because being hot summer day more sweat is produced by the body, हमारी जो बॉडी है ज़्यादा स्वेट प्रोड्यूस करती है, and cotton absorb more sweat, और कॉटन उस पसीने को एब्जॉर्ब कर लेगा, है ना, as compare to the nylon. Evaporation of the sweat, पसीने का जो इवेपोरेशन होगा दैट इज मॉइस्चर का, कॉजेज कूलिंग इफेक्ट, उसकी वजह से कूलिंग इफेक्ट होगा, इसलिए प्रियांशी बेटर फील करेगी, ठीक। Next, <clears throat> you want to wear your favourite shirt to party, आप अपनी शर्ट, फेवरेट शर्ट पार्टी में पहन के जाना चाहते हैं, एक शादी में जाना है, दावत में जाना है, भाई अच्छी से नई वाली शर्ट पहनेंगे, ठीक है, बट लेकिन प्रॉब्लम क्या है, the problem is that it is still wet after a wash, यानी वो शर्ट को धोया गया था, है ना, आप सोच लो मम्मी ने धो दिया और वो क्या हो गया, अभी गीली रह गई, मतलब वो सूखी नहीं है अभी, ठीक है। अब क्या करें भाई, what steps would you take to dry it faster, <clears throat> तो आपको क्या करना चाहिए कि वो ताकि जल्दी से सूख जाए। Answer number 1, spread the shirt on wire with increase surface area, यानी आप शर्ट को जब सुखाएं तो बिल्कुल उसको स्प्रेड कर दें, है ना, ज-, ऐसा नहीं कि एक लेयर, दो लेयर, तीन लेयर में फोल्ड करके आप सुखा रहे हो उसको, ऐसा नहीं करना चाहिए, उसको स्प्रेड कर दो, पूरा एरिया कॉन्टैक्ट एरिया एयर के कॉन्टैक्ट में आए। सेकंड, यूज ए फैन, आप एक पंखे का भी यूज कर सकते हैं ताकि ज़्यादा स्पीड से एयर उससे आके टकराए और वो जल्दी सूख जाए। Third, you can also use a hot iron with precautions, एक गरम प्रेस ले लें, आयरन ले लें और बिजली का प्लग लगाया और उसको सुखाने की कोशिश करें, भैया कपड़े भी जला सकते हो, खुद भी करंट लग सकता है आपको, ठीक है। तो यानी अंडर प्रिकॉशंस ऐसा कर सकते हैं, लेकिन आप ये फर्स्ट और सेकंड ऑप्शन को ज़्यादा प्रेफरेंस दीजिएगा, ठीक है। तो वो पहले लिखा प्रिकॉशनरी है, ठीक है, बिना किसी की है ना संरक्षण में, ठीक है, किसी के सुपरविजन में आपको वो चीज़ करनी चाहिए, नहीं तो ना करें आप, है ना। Next, Comment on the following statement, in statement पे कमेंट करो। पहला क्या है, इवेपोरेशन प्रोड्यूस कूलिंग, इवेपोरेशन की वजह से कूलिंग होती है। दूसरा, rate of evaporation of an aqueous solution decrease with increase in humidity. कह रहा है कि इवेपोरेशन का जो रेट है ऑफ एन एक्वस सॉल्यूशन का डिक्रीज विद इंक्रीजिंग ह्यूमिडिटी, अगर एटमॉस्फेयर में ह्यूमिडिटी ज़्यादा रहेगी तो इवेपोरेशन का रेट घट जाएगा, ठीक है, इस पे कमेंट करें। और third, sponge is though compressible is a solid, ठीक है, कह रहा है कि जो स्पॉन्ज होता है दो, हालांकि ये कंप्रेसिबल है, ठीक है, इज ए सॉलिड, लेकिन फिर भी इसको सॉलिड में काउंट करते हैं, तो ऐसा क्यों भाई? चलिए, फर्स्ट <clears throat> इवेपोरेशन प्रोड्यूस कूलिंग, ठीक है, चलो, the particles of liquid absorb energy, किसी भी पार्ट लिक्विड के जो पार्टिकल्स होते हैं वो एनर्जी को एब्जॉर्ब करते हैं फ्रॉम द सराउंडिंग, एटमॉस्फेयर से, अपने वातावरण से, to regain the energy loss during the evaporation. Evaporation के टाइम पे जो उनकी एनर्जी लॉस हो चुकी होती है तो वो उसको हीट एनर्जी को एब्जॉर्ब करते हैं। This absorption energy from the surrounding make the surrounding cold. भाई सराउंडिंग से जब आप हीट ले लोगे तो सराउंडिंग कैसी हो जाएगी, ठंडी हो जाएगी, कूल डाउन हो जाएगी, ठीक, तो इसलिए कहते हैं कि इवेपोरेशन की वजह से कूलिंग होती है। Second, rate of evaporation of an aqueous solution decrease with increase in humidity. सुनो भाई, humidity is the amount of water vapour present in air. Humidity क्या है? ये मॉइस्चर है, नमी है, क्या है? तो देखो भाई, हमारे वातावरण में, एटमॉस्फेयर में जो एयर है उसमें कुछ कुछ वाटर वेपर भी घुली रहती है, तो वही वाटर वेपर ह्यूमिडिटी कहलाती है, है ना। चलिए, the air around us can not hold more than a definite amount of water, ठीक है, और हमारे आसपास की जो एयर है, ऐसा नहीं कि उसमें बाल्टी भर भर के तुम वाटर वेपर घोल दोगे एयर में, ऐसा नहीं, एक डेफिनेट अमाउंट है जो कि वहां पे स्टे कर सकता है water vapour at a given temperature, किसी पर्टिकुलर टेम्परेचर पर एक सर्टेन अमाउंट वहां पे होल्ड हो सकता है, बन सकता है। If the amount of water in air is already high, लेकिन एयर जो है उसमें मॉइस्चर कंटेंट, ह्यूमिडिटी ऑलरेडी ज़्यादा है, ठीक है, तो भाई ऑलरेडी ज़्यादा है तो नया जो इवेपोरेशन हो रहा होगा तो वो इवेपोरेशन रुक जाएगा, क्योंकि उस एयर में वाटर वेपर घुल ही नहीं पाएगी, तो इवेपोरेशन अपने आप कम हो जाएगा। So the rate of evaporation decrease, इसलिए रेट ऑफ इवेपोरेशन डिक्रीज हो जाता है। Next, sponge though compressible is a solid, वो कंप्रेसिबल होता है फिर भी उसको सॉलिड कहते हैं, ऐसा क्यों? Sponge is a porous material with cavities. ये स्पॉन्ज होता है पोरस, यानी जिसमें पतले पतले होल होते हैं, जैसे रसगुल्ला होता है ना वो व्हाइट वाला, ठीक है, उसमें व्हाइट व्हाइट कलर के होल होते हैं बहुत सारे, तो उसके थ्रू होके रस जो होता है वाटर वगैरह उसमें चला जाता है, ठीक है।
It has lots of pores in the sponge, तो उसमें बहुत सारे पोर्स होते हैं, होल्स होते हैं। Pores are the reason why it can easily soak liquid into it, और इन्हीं पोर्स की वजह से लिक्विड को आसानी से सोख लेता है, एब्जॉर्ब कर लेता है। ठीक है, a sponge regains its shape and mass remains the same after the compression, यानी इस स्पॉन्ज को आप दबा तो दे रहे हो, कंप्रेस तो कर दे रहे हो, लेकिन इसका मास चेंज नहीं होता है। ठीक है, और वो अपनी शेप फिर से रीगेन भी कर सकता है, मास भी रीगेन कर लेता है। So it can be considered as solid, इसलिए उसको सॉलिड की कैटेगरी में रखा जा सकता है। 27 question, why does the temperature of a substance remain constant during its melting point और बॉइलिंग पॉइंट? वो कह रहा है कि जब भी हम किसी, जैसे सपोज करो आइस है, उसको जब गर्म करते हैं तो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड में आने के बाद कुछ देर के लिए उसका टेम्परेचर कांस्टेंट हो जाता है, तो ऐसा क्यों हो रहा है? या 100 डिग्री सेंटीग्रेड में बॉयल होने के बाद जो स्टीम में कन्वर्ट हो रही है तो टेम्परेचर कांस्टेंट हो जा रहा है, तो ऐसा क्यों हो रहा है भाई, ये बताओ। तो answer is temperature remains same during melting और boiling point because heat energy is used to change the, यानी कि जब भाई आइस को गर्म किया तो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड की आइस बनी, फिर जीरो डिग्री सेंटीग्रेड की आइस से जीरो ही डिग्री सेंटीग्रेड का वाटर बनने में जो आप हीट गर्म किए जा रहे हैं, हीट दिए जा रहे हैं, वो हीट एनर्जी जा कहाँ रही है, टेम्परेचर तो जीरो का जीरो बना हुआ है। तो वो कह रहा है कि भाई वो जो हीट है वो उसकी स्टेट फेज चेंज करने में चली जा रही है, सॉलिड से लिक्विड में बदलने में चली जा रही है, इस ऐसी इसी तरह से सॉलिड से वेपर में कन्वर्ट करने में खर्च हो जाती है, मतलब वो स्टेट चेंज करने में खर्च हो जाती है। Change the state of the substance, that is energy is used to overcome the forces of attraction. जो उनके बीच फोर्स, सॉलिड के बीच जो फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन थे उनको ब्रेक डाउन करने में, तोड़ने में, यानी कि फेज चेंज करने में खर्च हो जा रही है बिटवीन द मॉलिक्यूल्स। तो इस तरीके से आज का वीडियो आपने देखा एनसीईआरटी के जो है एग्जाम्पलर्स प्रॉब्लम है इस चैप्टर की, वो सबका डिस्कशन हमने यहाँ पे किया। और भी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल है, उस पर और भी वीडियो कंटिन्यूटी में इसी तरह आते रहेंगे। तो अपना प्यार ऐसे ही देते रहिए इस चैनल को और देखते रहिए हमारे चैनल पढ़ाई लिखाई विद मी वीरेंद्र। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।